हेलो दोस्तों आपका स्वागत एक नए वीडियो में, आज की वीडियो में आपको बताने रहा हूँ, ओपो ए-38 में किस तरह से स्मार्ट स्लाइडर ओपन कर सकते हो, सेटिंग कर सकते हो नमस्कार दोस्तों मैं हुरोज जैस्वाल आप देख रहे हूँ टेक्निकल आर्जम दोस्तों आज हम आपको बताने हो ला हूँ स्मार्ट साइड बार के बारे में अगर आप अपने मोबाइल के स्क्रीन पे चाहते हो अपनी साइड बार को ओपन करना किस तरह से आप अपने मोबाइल में साइड बार ओपन कर सकते हैं अगर साइड बार में स्क्रीन सॉट का ओप्सन आजाएगा आपके मोबाल के स्क्रीन पे और उसमें phone memory का option आजाएगा 4-5 और भी option आपके mobile के screen पे sidebar आप जैसे open करते हो तो आपके mobile के screen पे show करना शुरू हो जाएगा बहुत सारे option इसमें दिया हुआ है और जितना चाहे उतना option आप इसके अंदर add कर सकते हैं करने का भी option आता है फिर आप अपने screen पे अपने हिसाब से सेटिंग कर सकते हैं और जो चाहे वो कर सकते हैं इसके लिए दोस्तों आपको अपने mobile का setting open करना होगा setting open करने के बाद नीशे स्लाइट करेंगे तो वहां पर आपको मिलेगा conventional tool के अंदर आपको मिल जाएगा sidebar का option दोस्तों चलिए आपको लेके चलते mobile के setting में और वहां से आपको बताते किस तरह से आपको अपने mobile में conventional tool में आना है और किस तरह से आपको अपने mobile में setting करना है चलिए दोस्तों यह रहा conventional tool एक बढ़ और देख लीजिए एक conventional tool है और नीचे देखने सबसे लास्ट में दिया है smart sidebar यह smart sidebar है जिसमें नीचे से आपको ok कर लेना है और तीन option यह दिया है और एक auto hide दिया है तो मैंटिक मतलब उपर आने के बाद है तो मैंटिक हाइड हो जाएगा चिप जाएगा तीनों option को आपको अपने mobile में ओन कर लेना है ओन करने के बाद आपके mobile में इस तरह से sidebar दिखना शुरू हो जाएगा फिलाल मैं इसको off कर दिया हूँ फिर से on कर दे रहा हूँ और इस तरह से आपको भी अपने mobile में इसको on कर लेना है on करने के बाद आपके mobile में sidebar इसी परकार से काम करना शुरू हो जाएगा देख रहे हैं स्क्रीन सोट का दे रहा है बहुत सारा option इसके अंदर आपको मिल जाएगा आप कुछ भी काम करते रहे हैं अपने mobile में और यह sidebar आपकी mobile में आ जाएगा जिसके जरिये आप बहुत सारा double काम आप अपने mobile में कर सकते हो पिचर देखते हुए भी और कोई भी मतलब ऐसे message कर रहे हो आपका sidebar हमेशा आपके screen पर रहेगा आप उसको इधर उधर जैसे चाहे अपने screen पर उससे set कर सकते हैं और भी अलग भी mode में उससे change कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए चैनल को subscribe कीजिए और share कीजिए ऐसा ही वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे बहतरीन वीडियो एक बार कमेंट जरूर कीजि मिलते दोस्तों नेक्ट वीडियो में थैंक्यू सो मच